समयम में, बॉलीवुड की जादूई भूमी पर एक प्रेम कहानी मौजूद थी जिसने लाखों लोगों के दिलों को मंत्रमुप्ध कर दिया था। ये सलमान खान और एश्वर्या राय, दो व्यक्तियों की कहानी थी जो एक फिल्म की सेट पर मिले और प्यार में पढ़ गए अपनी आकरशक पसनेलिटी और डैशिंग लोग के लिए जाने जाने वाले सलमान खान पहले से ही इंडस्ट्री में एक लोगप्रिय अभिनेता थे। दूसरी और एश्वर्या राय एको भरती हुई अभिनेतरी थी, अपनी अलोकिक सुन्दरता से उन सभी को मोहित कर लेत सलमान और एश्वर्या की जोड़ी एक दूसरे के साथ थी और जब से वे मिले, उनके बीच एक निर्विवाद के मिस्ट्री बन गई। उनका ओन स्क्रीन रोमेंस जल्द ही वास्तविक जीवन में बदल गया, क्योंकि उन्होंने खुद को एक दूसरे की चुमबकिया उप मंत्रमुग्ध हुए बिना नहीं रह सके। अपने सुरक्षात्मक्स वभाव के लिए जाने जाने वाले सलमान पूरी तरह से एश्वर्या पर मोहित थे और वह भी उनके प्यार और अटेंशन से मंत्रमुग्ध थी। जैसे जैसे उनका रिष्टा मजबूत होता गया, दो उनों सितारों के बीच संभावित शादी के बारे में अफवाहे फैलने लगी। बॉलीवुड के दो सबसे बड़े नामों की परीक्था मिलन की कल्पना करते हुए प्रशंसकों को एक भव्य उत्सव का बेसबरी से इंतचार था। हाला कि भागी ने सलमान और एश्वर्य के लिए कुछ प्रत्याशिक मोर लिये थे। एक दूसरे के प्रती अपने गहरे प्यार के बावजूद इस जोड़े को कई चुनोतियों का सामना करना पड़ा जिसने उनकी रिष्टे पर भारी दबाव डाला। प्रैस ने लगातार उनका पीछा किया, उनकी निच्ता पर हमला किया और उनके जीवन के हर पहलू की जाच की। इसके अतिरिक सल्मान के अस्थिर स्वभाव और अधिकारिता ने उनके एक समय के आदर्श रिष्टे पर असर डालना शुरू कर दिया। जब सल्मान और एश्वर्या के बीच कथित दुर्व्यवहार और शारीरिक जबने की खबरें सामने आईं तो ये रिष्टा तूटने की स्थिती पर पहुंच गया। एक समय की आनंद मैं प्रेंग कहानी सारवजनेक जाच और व्यक्तिगत संधर्शों के बोज तले धहती नजर आ रही थी। अपनी भलाई की रक्षा के लिए द्रिर्स संकल्पित एश्वर्या ने रिष्टा खत्म करने का कथिन निर्ने लिया। ब्रेक अपने पूरी इंडस्ट्री को सदमे में दाल दिया। प्रशंसक और मीडिया अलगाव के पीछे के कारणों के बारे में अतकले लगाने लगे। दुखी सल्मान ने उनके रिष्टे को बचाने की को सनल ग्रोग पर फोकस किया। सल्मान ने अपने अभिने में गहराई से काम किया, जबकि अश्वर्या खुद को इंडस्ट्री की सबसे प्रतिभाशाली अभिनेत्रियों में से एक की रूप में स्थापित करती रही। समय बीटता गया, घाफ ठीक होते गए और जीवन आग हो गई। हाला कि इस संक्षित कुनर्मिलन ने व्यक्तिगत रूप से उनके विकास के लिए एक वसीयत नमा के रूप में भी काम किया, क्योंकि वे सोहाटपूर्ण और पेशेवर तरीके से बातचीत करने में सक्षम थे। लेकिन यह उनके प्रशंसकों के दिलों में बसी हुई है, जो अभी भी उनके द्वारा साज़ा किये गए जादू इक्षनों को याद करते हैं। लेक्ति में आकार देते हैं जो हम बनते हैं। लेक्ति में इक्ति में आकार देते हैं। लेक्ति में आकार देते हैं।